haryana के यमुनानगर जिले में एक गांव के लोगों ने पुल नहीं बनने से नाराज होकर शनिवार को लोकसभा चुनाव के लिए वोटिंग का बहिष्कार कर दिया। 500 से ज्यादा मतदाता वाले गांव में सिर्फ दो लोगों ने वोटिंग में हिस्सा लिया। ग्रामीणों ने कहा है कि जब तक उनकी मांग पूरी नहीं होती वो आगे भी बहिष्कार करते रहेंगे। आपको बता दें, haryana के यमुनानगर में लंबे समय से पुल की मांग पूरी नहीं होने पर टापू माजरी गांव के लोगों ने शनिवार को हुए वोटिंग का बहिष्कार कर दिया और वहीं 550 मतदाता वाले गांव में सिर्फ दो लोगों ने अपना वोट डाला। वहीं गांव के लोगों ने कहा कि यमुना नदी का पुल के निर्माण में उनकी मांग लंबे समय से लंबित है और इस पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा, जिसकी वजह से उन्होंने वोट डालने से पूरी तरीके से इनकार कर दिया। आपको बता दें, ग्रामीणों ने हाल में एक पंचायत आयोजित की और चेतावनी दी कि अगर राज्य सरकार उनकी मांग को पूरा करने के लिए कदम उठाने में विफल रही तो वे चुनाव का बहिष्कार करेंगे। इसी वजह से अधिकारियों ने बताया कि गांव में लगभग 550 मतदाता हैं और शनिवार को लोकसभा चुनाव में केवल दो लोगों ने वोट डाला है। ऐसे में अगर रिपोर्ट्स की माने तो ग्रामीणों ने कहा कि जब तक उन्हें गांव को जिले के बाकी हिस्सों से जोड़ने के लिए यमुना पर पुल नहीं बन जाता, वे भविष्य के सभी चुनावों का बहिष्कार करना जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि यह मांग लंबे समय से लंबित है, लेकिन प्रशासन ने कभी इस पर ध्यान नहीं दिया। ग्रामीणों ने कहा कि पुल नहीं होने के कारण ग्रामीण को लंबी दूरी तय करनी पड़ती है और बरसात के मौसम में उनकी समस्या और बढ़ जाती है। सूत्रों ने बताया कि जिला प्रशासन के ग्रामीणों को अपना लोकतांत्रिक अधिकार छोड़ने के लिए मनाने की कोशिश की, लेकिन ग्रामीण अपनी मांग पर अड़े रहे। अब यह गांव अंबाला संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत यमुना नगर में पड़ता है। आपको बता दें, haryana की सभी 10 लोकसभा सीटों पर शनिवार को मतदान हुआ और चुनाव आयोग द्वारा मतदान ऐप पर रात ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर अपडेट किया गया और इस आंकड़ों के अनुसार राज्य में इकसठ दशमलव सोलह प्रतिशत मतदान हुआ है। लेकिन इस तरीके से गांव के एक लोगों का वोट देना, दो लोगों का वोट देना कहीं ना कहीं सरकार के लिए चिंताजनक विषय है और इस पर जल्द से जल्द सरकार को संज्ञान लेने की जरूरत है। ऐसे में अगर देखा जाए haryana की राजनीति में जिस तरीके से सरकार को लेकर उथल-पुथल मचा हुआ है, माना यही जा रहा है कि सरकार को ऐसी छोटी-छोटी घटनाओं का संज्ञान लेकर अपनी जनता का जनाधार बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। और जिस तरीके से अभी दुष्यंत सिंह चौटाला और नायब सिंह सैनी में और कांग्रेस पार्टी में घमासान देखने को haryana में मिल रहा है, ऐसे में अगर इस तरीके की घटनाएं आती हैं तो कहीं ना कहीं bjp पार्टी पर बड़े सवाल खड़े होते हैं। अब देखना यही होगा कि सरकार इस पर क्या एक्शन लेते हुए नजर आएगी।